इसका नाम है अजे अमेरिका में सेटल होना ही इसकी खोयश है एक अच्छी सी नौकरी, एक सुन्दर सी बीवी और एक छोटा सा घर यही इसके सपने हैं और इन सपनों को पूरा करने के लिए ये एक सौफ़वेर कंपनी में जॉब कर रहा है पर आजकल पार्टाइम एंप्लॉई का और फुल टाइम लवर ज्यादा बना है और इसे देखर जो लड़की शर्मा रही है उसका नाम है माधुरी ये है करन, पुलिस ऑफिसर बनने की एक ही खोयश से जी रहा है इसके लिए दरजनों अंडे खाता है और रोज दो लीटर दूद पीता है लेकिन रिश्वत देना नहीं चाहता और रिकमेंडेशन लाने का दम नहीं है इसलिए सिक्योरिटी गाड बन गया है इसका नाम है पपु ये एक एसेस्टिन डारेक्टर है एक ना एक दिन शारुक खान के साथ फिल्म बना कर बड़ा डारेक्टर बनना चाहता है लेकिन इन सबको ये नहीं पता है कि इनके सुकी जीवन में एक बड़ा तूफान आने वाला है कमत वाला नमबर वन हत्रों से खेलना है मेरा काम माल का मना है जरूरी उसमें मागन मैं सुभो शाम कि इनके सुक्षा लेक्षा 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 काम हिम्मत वाला नंबर वान खत्रों से खेलना है मेरा काम माल का मना है जरूरी इसमें मगन मैं सुभो शाम ना बोलना अच्छा नहीं तुम देखो ना सचे यहीं हर लड़की का एक ही सपना साथी मिले सिर्फ नंबर वन यहाँ पे वहाँ पे कहीं पे किसी सब्सक्राइब यहाँ तु लफंगों के साथ डांस कर रहा है मुझे तुझे अपना भाजा कहते हुए शरम आती है अरे मैं इस गाओं का प्रेसिदेंट हूँ कुछ तो मेरी जर्ट का ख्याल क्या होता बस करो मामा जी आप मुझे इस तरह सरयाम जलील नहीं कर सकते समझे अब एक बार बहुत अच्छी तरह से समझ लो मैं अपने मर्जी का मालिक हूँ रुक जा इसके सर पे 200 रुपे रखता हूँ फिर भी से कोई नहीं खरी देगा ये लो ये मेरा भी सौँ हाँ देखते तुम्हें भी कौन खरीता है बड़े खुद को जॉज बुशता मजने वाली चलो निकल दे आए यहांसे और है कि रुक रुक कोहीं रुक जा तुझे के अब्ड़ो के इजदी करके यहां क्या करने आया? तो और क्या करता? बाजर में बेशली के लिए खड़ा कर दिया? तो बिग जा था क्या? क्या सोचके यह स्ब कर रहा है तूं? मेरी मर्जी, और वैसे भी, ये सारी जाइदा मेरी ही तो है, मैं तो बच्पन से देख रहा हूँ, कैसे तुम लोग ने मेरे बाब आपको दोका देकर ये सारी जाइदा निकल एक कोशिश की, देखा, देखा, क्या बखराई है, बजपन से इतना प्यार से उसे परा किया है कभी मांगा था मैंने, कभी मांगा था मैंने आपसे प्यार और वैसे भी आप दोनों ने मुझे आज तक दिया क्या है क्यों रे, दिन पर दिन तु भी गड़ता जा रहा है हमने पुछेंगे ते कौन पुछेंगर तुम्हें आप लोग मुझसे कितना प्यार करते हो मैं जानता हूँ बाहर किसी से कहना मत लोग हसेंगे और वैसे भी आप लोग तो एक ही धिंदूरा पीटते रहो तो के में बिगड़ गया बिगड़ गया मुझे आप से ज्यादा प्यार करने वाले दोस्त है इस दुनिया में यह मेरे दिल में क्या चुबा तो जाओ उनके पास या रहो जा रहा हूं उनके पास जा रहा हूं बात करते हैं अची चल निकल दे यहां से ये तो टीसी बकड़ लेगा क्यों ऐसा क्यों फिना टिकेट के एसी में या तो पकड़ेगा नहीं क्या तुब्ही मजाग करता है तेरह सामान का है शाम की गड़ी सो अपच जाएगार क्या नहीं रहे वापस लोटने का तो सवाल ही नहीं उठता अध सर्थ तु ही मेरा सब कुछ है तो फिर कपड़ी क्यों नहीं लाया है तो लोग्या सोचेंगे चल अब दस जोटे दिलाई दे हां लेकिन प्रेंडेट चाहिए हां शहर में तो लड़किया बहुत ही खुबसरध होती है तेरे तो मज़े है यार किसी को बटे आगे है या अभी भी खाली हाथ घूम रहे है देख मेरी बात मा अभी वक्त है इंञा क्या दो पर इसे चलने वाले को लाइसे बिलते है क्या नहीं नहीं है नहीं है पुलिस नमस्तिक कर मेरा गॉलर पकड़ने से कुशनी होगा इसका पकड़ो तो माल आएगा दोस्त मामू को 200 रुपए देते हैं पैसे से हर काम आसान हो जाता है अरे मामा यह वियाइपी कोन है वियाइपी नहीं गुंडा है रहीम नाम का क्रिमिनल पूलीस से बचकर भाग रहा था बस से जाके टकरा गया एक्सिडेंट हुआ होस्पिटल ले जा रहे हैं चलो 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 यार तो अमेरिका जाने वला था ना प्रोसेसिंग तो शुरू हो गई है विजजा आने की देरी है अब तक तो ठीक था अब तुँ आ गया है अब ना जाने क्या होगा चल चल मेरे सल मेरे साती यहां बाइक ही है नहीं हातीे है यह क्या कर रहा है थो हैंडल पकड़ की चला, खुद भी मरेगा मुझे भी सात ले जाएगा तेरी मादूरी कैसी है उसे क्तिरी है अब पतानी इस बूढ़े को क्या हो गया है कुछ ज्यादा ही और एक्टिंग कर रहा है वो किस काम से आया है कुछ नी ऐसी सर इसका क्या मतलब हुआ अब किसी काम से नी रह सकते चीफ पेलोस अच्छा समझ कर घर के रहा पे दिया था पता है स्वाइब तुझे कि हम अच्छ तो तुमारा अड्रस तक पता नहीं चलेगा अरे मैं तुझे मार भी डला कोई नहीं पुझेगा जैसे शेर का बट बड़ा डॉन है उससे चीर के रख दूंगा कोई रोक नहीं आएगा मुझे अब तक पाला नहीं पड़ा नो वह आपका भी बड़ा बाप है तुप क्यो भाग क्या उसने तुमेरे साचिलत को बता अब इधरी बोला अब दूद चलना बताता हूं अब दूद और पेपर भी मुझे मगवा रहा है अब जाए कि दे दे खत्म हो जाएका है कैसे हो बाभू फर्स्क्लास इसके हो ते वावर का नेशन है अब बाद में मिलेंगी बा कुछ नहीं और आठ साल एसिस्ट करेगा तो भी इसका कुछ नहीं होने वाला कब समझेगा क्या पता है ये कुछ भी बगता रहता है मैं बहुत अची तरह से जानता हूं तू एक बार सटल हो गया ना तू सब को सटल कर सकता है अरे तू बहुत स्बाट हो गया पहले कुछ नहीं तो क्या यह चोपड़ा और मदूर भंडार करको भी उनके पैरेंट्स नहीं एंकरेच किया था तब जाके इतने बड़े बने हैं कामिया भी मिलने के बाद लोग कुछ भी बोलते हैं तू मेरी बात मान कोई अची नौकरे डूंड ले ए सुन पप्पू ये सब बेव को मेसेज कर दूंगा कि मैं आज सेफ ली पहुच गया हां कर दूंगा घल से घल से भी घरम बानी से नहां इंतिसाम करना यार अब अपना पहले फोन तो उठा रिंग बजरी जब से अब से अब पचास मिस कॉल्स मेरा मोटराम पाघल हो गया लगता है मैं यहां पर बिना शोनिंबें किया क्या अब सु हुआ ऐसर पर फोन दे यार अब है थे आभ देलो तुन्हें अब तग रिचाज दें है धन्यल quindi क्यां चानि क्यों अब दरनें वे वो गुफ सिक्स sour ऐा नेत नहीं है नई यहां तुझे इतना भी याद नहीं रहता है। मैं आफिस में हो तुसे बाद में बात करता हूँ। ठीक है। उस नंबर पे फाउन करके मैं ही कुछ कर लूँगा। उसका नसीब अच्छा है। सुभा सुभा उसने सौर बे कमाली है। अच्छा तो तु मेरे से गेम के लिगा। मैं तुझे एसे नहीं छोड़ूँगा। हलो। अभे यह तो लड़की है। हलो सुनिये मेरा नाम बाभू है। हलो। मेरा नाम बाभू है बाभू। क्या बीपी बढ़ गया है। बाभू। मेरा नाम बाभू है बाभू। कितना बढ़ गया चेक किया। मेरे फ्रेंड ने आपकी फोन में रिचाश करवाया। 80 हो गया है। क्या 80 हो गया है। यानि 20 रुपे खत्म हो गया। कलोस्ट्रल चेक किया क्या। इसा ही चलता रहा तो कार्ट डालेंगे। कार्ट डालेंगे। ऐसे कैसे कार्ट डालेंगे। मैंने अपने 100 रुपे मांग लिए तो आप मुझे कार्ट आलोके। अच्छा पहले की तरह दवाया ले रहे हो ना। आपकी दुआ चाहिए, आपकी दुआ चाहिए, 100 रुपे दे दो मेरेंगे। अपना खयाल रखना। हलो, बोलिये। देखिए वो सब दवादारू का छोड़के मेरे 100 रुपे दे दीजे ना। कौन सा सौ। वही सौ। जो मेरे फ्रेंड में दर असल मेरे फोन के बज़ा आपके फोन में रिचार्ज कर दिये। मैं इस वक्त बिजी हूँ, आप शाम को फोन जीजे। देखिए, काटिये मर्द। माडम, काट.. तुम्हे राजकुमार जैसा ही पती मिलेगा। तुम इतना बीजी रहती हो। फिर भी हमसे मिलने रोज यहाया करती हो। तुम पहमेशा भगवान के कृपा रहेगी। हमारे बच्चे तो साल में एक बार ही मिलने आते हैं। लेकिन तुम रोज हमसे मिलने आती हो। तुम हमसे बहुत प्यार करती हो। जिसके पास सब कुछ होता है उसे उनकी कीमत का पता नहीं। अच्छा मैं चलती हूँ। बाई। यह मोटूराम तो बाज आने से रहा। आकले। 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 रकत कर रहा पहले ह। फोन तो उठा तू नहीं तो फेक दे। क्यों। फोन फेक हूँ क्या। तुझे इतनी परिशानी हो रहे। तो सौर रुपया दे दे मुझे। नहीं तो अपना मोग बंद रख। यह सला सुनेगा नहीं। इतने सारे miss call याते हैं और लगता है फोन का हेलो बोलो आपको क्या hero समझता ही है फिर से miss call रुखजा रुखजा मेरी बात सून रुखजा प्लीज रुखजा यह नहीं रुखने वाला दोस्त मुझे अपना फोन देगा प्लीज रेक दे रुखज़ यह रुखज़ वोस्त फोन is that? मम, it's mine अप्लीज़ I'm sorry ma'am, please अप्लीज़ अप्लीज़ मैडम, मैं बाभू बोर रहाँ मैडम क्या है? अब मेरे जार बेका क्या हुआ वहा थाँ अपन क्लीज थाँ थान तुमे देखिये देखिये इजिट इसने फिर से पुन रख दिया और यह करते जारे उसकी मा की या सोस्ता अभिशेक को लेके दिवार या शोले का रिमेक बनाऊ यार यार रेप सिन मुझे ही दे ना सुन अभिशेक गबबर और एश्वर्या खड़ें और मेरा कैमरा धीरे उपर जाता है राम चौट अहरार धीरे से स्टार्ट होता है गबबर की आखों में डर और अभिशेक की आखों में गुसा अब मारेगा डायलोग अरे मैं यूवा धुम के रास्ते आकर गुरू को अपने साथ लेकर रावन की ऐसी तैसी करके आया हूँ और तरी इतने इमत की तुमेरे सामने खड़ा है क्या बात सिधा इंटर्वार और हॉल में ओडियंस बिलकुल शान्त यही है पफू का स्टाइल एक साल पका एक साल अगर अब इशे के डायलोग बोलेगा ना तो पुरी इंटर्शिक को हिला के लगदेगा एक और बॉटल लाते है और सेकेंड अफ सुनते है इसका फोन आना शुरू हो गया हूँ है मिसका लॉला अरे मोटुराम कितना प्यार करेगा मुसे रात को तो चैन दे अपर तेरी वज़े से मुझे चाट दी रही है ठीक है तेरा फोन दे इधर तेरा फोन दे इधर कब तक मेरे पैसे नी लोटाएगी हलो कौन है तेरा बाप उरे कौन क्या अगर मैं कस्टमर केर से बात करू तो तुम्हारी केर कौन करेगा ते क्या बख रहे तू बख रहूं और बखूंगा क्या कर लेगी तू यू इजिए और इडियेट्स टॉन नंबर वन मवाली नंबर वन बदबाश नंबर वन इंमत तु मेरे बारे में कुछ नहीं जानती है काट डालूंगा समझी काट डालूंगा तुझे इतने आसारी से मेरे सौर पे निगा जाओगी यू चा को गोग दूंगी तुझे जो करना है कर ले फुलन देवी लेकिन एक बाद चान ले मैं तरह क्या हाल करूंगा तु सोच भी मैं हुशरावी अपने दोसों की पैसों की पीता हूं तेरे मपको किया ओषे ड़ यह कोणा रे यार सुबहि articulate का करूं लेज इतर भी यह आइजया न अदर आईये डमाड़ अंदर सुना है तू जब मारना सुरू करता तो मारता ही चलता है किसको मारे मेने? मैं तो कली यहाँ पराया खुण तुने काहा है ना, पूलिस की स्केट की मूली है, तू उसको उक्राड के फेक देगा? साप, क्जेट की क्या बात करते हूज थे, फेस देखिये, मैं आसके हैं सकता हूँ, जया और क्या-क्या कहा इसने? वो पोलिस वाले मेरा क्या कर लेंगे यही कहा था उनके तुक्ड़े तुक्ड़े कर दोंगा पूला एए चल चल जाके सवाणी बोल वाव क्या बात है देखने में तो इतनी खुबसूरत हूँ पर फोन पर आवाज इतनी खराब क्यों थी अच्छी खासी हिरोईन जैसी शकल है तुने सॉरी बोला क्या एक मिनिट सर मेरा भेजा खराब हुरा है अरे बाप रे इतनी खुबसूरत लड़किया और मैने उससे इस तरह से बात की मुझे तो इससे सौ बर माफिय मंगनी चाहिए देखो मैं तुमसे माफिय मंगता हूँ बल्कि एक लिए सौ बर मंगता हूँ वैसे तुम्हारा कोई बॉइफ्रेंड वक रह नहीं है उससे तुम्हें क्या यानि नहीं है फिर तो आज से मैं तुम्हारा सब कुछ हूँ अरे किस बेवकूफ को पैसे चाहिए आपस मैं फ्रेंडशीप हो प्यार हो यही तो जिन्नेगी हम दोनों की बीच में पैसे कहां से आए आप भी रख लीजिए वो पैसे मुझे नहीं चाहिए हो 100 रुपे उसके बंदे में आपकी फ्रेंडशीप देदो हम लोग रोज मिला करेंगे और अरे अरे कहां जड़ो मैडब रुखिये अरे मेरी पुरी बात तो सुनिया आप तो बुरा बंद गए अपना नाम तो बढ़ताते जाए है रुखिया सॉरी बोला कि ने एक बार नहीं हजार बार बोला सर किसे बड़े घर में रिष्टा देख रहे हैं जाहू तो घर चोड़के मैं अजे की साथ शादी कर सकती हूं लेकिन मेरे सिवा पापा को तो कोई नहीं है ये भी सही है फिर तो प्रॉब्लम सॉल है बट वीजाने में देर हो रही है वही तो टेंशन है अब मैं आगया होना सब सॉल कर दूगा अवेशा घोश रहने का अगर मेरे कॉलज में इतनी लड़के होती तो मैं कभका कलेक्टर बन जाता अब रहनी भी दो पाँछ मिनिटी हे रुक ना मैं आती हूँ अपाँच मिनटी की क्या बात करते हो फॉल टाइम ले लो, मैं यह यह रूखूंगा पुली की बैटी की शेहर में अहाँ कमी नहीं है लड़कों की शेहर में अरे भाप रह प्रे, पुलीस वाली यह पर अरे, तुम यहां कैसे? हाँ? स्टुडेंट हो मैडम? स्टुडेंट? यह, M.S.E. Computers. Computers, हाँ? Computers is an electronic device which can calculate... ...correct हाँ? Correct है. लेकिन है medical college है. यह यह क्या गर्दिया मैने? रुक जाओ यार. हाइ, हाइ. क्यों तुम दोरों पहले से एक दूसरे को जानते हूँ? हाँ, हमारी बहुत पुरानी जान पहचान है. और बहुत कीमती ही है. 100 रुपे कीमत है? बाबू, मैं अभी हाती हूँ. ठीक है, कोई जल्दी नहीं है. मैडम, एक मिनिट रुक जाएगी है, मैडम. मुझसे दो मिनिर बात तो उने में क्या हर्ज है? अगर आपकी और मेरी शादी हो जाए, तो कितना अच्छा होगा ना? देखो, इसमें शर्मानी की कोई बात नहीं. आप सोच लीजिए, मुझसे कोई जल्दी नहीं है, आराम से. देखे, आपको जिंदगी में कभी ना कभी तो शादी करने ही पड़ेगी. और अगर आपको मेरे चैसे हैंडसम पती मिल जाए, तो फिर तो आपकी जिंदगी सवर जाएगी. अभी तो अपना नाम बता दो. अभी तो शर्मा भी. इसकी हसने का क्या मतलब हो सकता है. हेलो, अपना नाम तो बता दी जाओ. देखो मैं तुमारे हाट जोड़ता हूँ, अभी तो अपना नाम बता हूँ. मेरा? रेखा हेमा जया श्री देवी. इसने तो परे खांदान का नाम बता दिया. रेखा, हेमा, मुझे को समझ में नी आ रहा है. देखो मेरा नाम बाभू है, तुम्हारा बेबी. वाट? बाभू, बेबी. बाभू, एट्स, बेबी. बाभू, एट्स, बेबी. सुपर आड़िया ना. अना? हमत्वाला नमवाने. बतो हुई. कौन सी दुनिया से आई? चांद से भी वो है प्यारी. सपनों में आये, जुंका कह जाए. कौन सी दुनिया से आई? चांद से भी वो है प्यारी. देखूं जी भरके, आरजू है ये. कदमों में तेरे हर्यालिय और अहसास बहारों का. पादा पादा मदगा, तेरे पीछे में चला. अब हाथों में हाथ तेरा, नहीं कोई यहां है तिसरा. हसी में है जरना, बिन तेरे ना जिना. ओ ओ ओ ओ ओ... झाल झाल कल क्या होगा कोन ये जाने शायद हो पूरे सपने आख भी भर आए गर तो हसते है ये लब अपने चाल है तेरी ये निराली इश्क को चाहने वाली मन हुआ एक पागल भवरा चाल है तेरी मत वाली ये रहना बित जाएना सब बदलेना ये रहना बित जाएना सब समलेना हम होंगे साथ सब देखो नहीं होंगे जुदा हम देखो ऐसे मिले कि अब सब की जुस्त जूँँआ पहाड़ पच्छाया हुआ बातिल कितना अच्छा लगता है प्रकती माँ की तरह होती है जिसमें सने हैं, पियार, मासुमियत, सब कुछ होता है जैसे माँ भाप का पने बच्चे के प्रती होता है और मैं बदकिस्मत मुझे तो ये सब कभी मिला ही नहीं ऐसा ही, ऐसा ही मैं हूँ दिवाना ऐसा ही, ऐसा ही मैं हूँ दिवाना है, ऐसा ही, ऐसा ही मैं हूँ दिवाना ऐसा ही, ऐसा ही मैं हूँ दिवाना जान से भी प्यारा तुम हो मैं तुहूं प्यार के मारी जाब देखो तुम ही तुम हो फिर में हो तनहा खड़े तुम संग अब पर ना जेना एक जाए तुम और हम कौनसे दुनिया से तुम आए तुम पे सब कुछ है अर पर ये रह ना बित जाए ना अब तुम दिना ये रह ना बित जाए ना हम तुम दिना हम होंगी साथ अब देखो, नहीं होंगी जूता हम देखो, अज पूरी होगी अपनी ये आर्जू कौन सी दुनिया से आई, चांद से भी वो है प्यारी, सपनों में आये, जुंका कह जाए कदमों में तेरे हर आले और अहसास बहारों का, पादा पादा मदगा, तेरे पीछे में चला, अब हाथों में हाथ तेरा, नहीं कोई यहां है तेसरा, हसी में है जरना, बिन तेरे न जिना, ओ, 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 सब्सक्राइब हुआ यहां पर बैठे हो, आज रास नहीं आगया, किसे ने कुछ आगया तुम्हें, इसकी माकी, बाबु, आज में ढ़ते हो, जा रहते है। ऊसका। अगर तुम्हारी माँ तुम्हे इस हे इस अलत में देखिते इत तुम्हें कितना में दुख होगा मैं अगर तुम्हें खुश रहोगी तो तुम्हें देखकर वो भी खुश होंगी और आसब गौन ए spiritual गुडतिक र्रीमिनिंग पीपल वा Prabh मैंने बस इतना कहा कि जाने वाले अच्छे होते हैं और जीने वाले उनकी याद में जिया करते हैं क्या बात है मुस्कुरा दिया ना अंटी आपकी मेंटी एकदब खुश है आपको टेंशन लेन की कोई जरूरती है बता दे उने अब तुम जल्दी से अपने क्लास में चली जाओ बड़े दिनों बात अच्छा कांटी है बलो तुम हमेशा है ऐसे खुश रहते हो मैं अपने बड़े की दिन इतना खुश कभी नहीं हुए इतना सब कुछ कहने की कोई जरूरती इट्सो के या बड़ी तुम्हारा बड़े है आज अब बाद है जगास हम दोनों के मिलने के बाद यह फर्स बड़े इसलिए मेरी तरफ से ग्रान पार्टी और्गनाईज होगी आज ला बड़े प्रिया है बड़े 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 झाल झाल खुश कर दो आज मैं 21 साल की हो गई हूँ और मुझे इतना बड़ा गिफ्ट मिला है मां की गुज़रने के बाद सिर्फ तुम लोगों से ही मुझे इतना प्यार मिला दुखी मत हो बेबी आज से अगर तुम्हें किसी भी चीज की जुरुत हो तो माम लेना इस से हां तुझे भी मैं दू और इसे भी और मुझे कौन देगा अमसर में ना तेरे लिए एक मिनुट मेरे साथ चलो ना दोस्तों थोड़ी देर मैं थाओ ठीक है तुम सब लोग ने मिलकर मुझे जोकर बना दिया और किसको बनाएंगे कहां लेकर जारे अब आओ मत पर तुम्हे ये शारदा जी है है तुमारा जन्म इनके हातों से हुआ सबसे पहली बार तुम्हे इनोंने छुआ hết कैसी हूँ बेटा यह बबा साब इनोंने तुम्हारी पढ़ाहे में मादद की बेबी, यह है सुभाज सर, इन्होंने तुम्हें अपना पहला अक्षर लिखना सिखाया बेटी, तुम डॉक्टरी पड़ रही हो, सुनके बड़ी खुशी हुई तो यह है तुम्हारा भर्टी क्युफ्ट तुम्हारे लिए हम सब है, इससे आगे कभी मा की कमी महसुस मत करना है चलो, चल देख, थैंक्यू मास्टर जी, अपना ख्याव रखना देखो इन्हें बताने की कोई ज़रूती, यह लोग मुझे छेड़ेंगे तुम्हारे इन्ही आदाओं पर तुम्हारे थैलो हाई, हाई अंकल, तुदेश मैं बर्थरे, ओ, बैनी है रिदेन्स अब देए, थैंक्यू अज मेरा जर्मदीन है, हाई, हैपी बर्थदेश थैंक्यू, माइंड ब्लोईंग, तुम्हारा केक जब इतना टेस्टी है, तो तुम कितनी टेस्टी होगे, यह तमीज नहीं है, क्या, हाई, कहां जाली हो, गिफ्ट महीं चाहिए, क्या, इसे रख लो, बतमीज कहीं के, हाई, यह यह तो तुम्हीं भोल देता है, हाई, अगर कोई बत कमेजी करता है, तो मैं उसकी बैंड वाजा देता हूँ, छेड़ता है, तो चीर के रख देता हूँ, तो यहाँ पर अभी तक साही सलामत बैटा है, सिर्फ इसलिए, क्योंकि उसका बर्ड़्डे है, अपनी जिंदेगी को मेरी तरफ से गिफ्ट समझ लेना, क्यों उले, मुझे मालेगा क्या, क्या ना मैं तेरा, क्या समझता अपने आपको, तोप है क्या, अबे तुझा मारने के लिए तोफ की क्या जरूरत है, और गिफ चाई है, और गिफ चाहिए तुझे एले है, ये चाहिए ये चाहिए, ये चाहिए अभल अँद्र, आप अबै ये तेरी तो, इस शचते अपने बाभी बनता है, साले, युचा वध्यू, थूट बाहुन बाहुन, छोड़ दो, तुम छुपरा ही जार पीछे जा ये तो यूसें थ्रो है, अगर फिर से दिखाई दिया तो बजा दूँगा, और अगर तुझे मार खाने की इच्छा हुई, तो आजाना तेरी बैंड बजा दूँगा, तेरा नाम विजय बाबु है, कभे बोलना मत, चलो अजय, ये लो, ये कैसी दादागरी जिसे चाहो उस इसमें बाबु की क्या गलती है, पहले उसने समझाया, ने समझा तो मारा, ये समझाने का तरीका होता है, उसने जो भी किया, लेकिन तुम्हे तो सोचना चाहिए था, इतना गुस्ता क्यों, वो लफंगे हमें छोड़ेंगे नहीं, क्या कहा, छोड़ेंगे नहीं, मुझे पागल समझती हो तुम, कल तक तुम्हारे साथ जो कुछ भी हुआ, मुझे कुछ लेना देना नहीं, लेकिन आप तुम मेरी हो, कोई तुम्हे कुछ कह रहा है, तो वो मुझे कह रहा है, और इसलिए अगर तुम्हारे साथ कोई बद तमीजी करे तो, मैं नहीं सह सकता, मैं यह बिल्कुल नहीं सह सकता है लकिन मेरी बात तो सुने तुम सब मेरे दोस्तो हो तुममे से अगर किसी को भी कुछ कह रहा तो मैं उसे जिंदा नहीं चड़ूगा चीर डलूँगा शुनो बाबूब भस मैं नहीं सुनना चाहता हमां भी तो नहीं सुनुना यहूंगा मैं ऐसा ही हूँ और ऐसा ही रहूँगा सब ठीक हो जाएगा कहां से आ रही हो तुम थे यह पापा वह मेरी 2023 के बर्देर stay कॉए प्रहोघ को ने नहीं मिली तुमारे फ्रेंड को फोण किया था वा वह नहीं सुबवे से पां कर रहे हुँ तुमारे फोण सुभा रहा है अभी मानोज गारे बोला होलो कल आ रहेकर बादा करेकर λिए अवह क् twenty fellow a too लोगा देखने आ रहे हैं तो जो कुछ समझ भी नहीं आ रहा है तो बोलो अजय यह रोज की मिटिंग से कुछ नहीं होगा भगा के शादी करवा देंगे मैं नहीं भागूंगी तो फिर क्या करोगी यहां तुम्हारा बाप किसी अनराइए लड़के इसे शादी करादेगा तो फिर जिंदी के वब रोते रहना और अपना दोस्त आजे देवदास बनके घूम का रहे गा अबे रुक क्या रहे है सुना मादुरी तुम जाकर सोजाओ कल सुबह देख लेंगे रो क्यो रही है तु अरे देखने ही तो आरे शादी हो रही है क्या जाओ जाकर सोजाओ हम है अब तेरा क्यों मू लटका हुआ है चल टेंशन मतले में हूना यार चल बेटी मादुरी को जल्दी जल्दी डेडी कराओ नो प्रीजिक है अंकल जैसे आपने चाव वैसे हो रहा है ना मैनत क्या है ना क्या अंकल इतना एंटिक गेटब लड़के वाले देखेंगे तो क्या सुचेंगे अरे अमेरिकन है सौफ्यान इंजिनियर और इतना पैसे वाला है और आप उसको ऐसे मिलोगे अंकल ये बात गलत बात है क्या खराब है अच्छा ही तो है अंकल अगर आप मॉडरन कपड़ तो आपको गवार संजिए कि मेरे पास सब नहीं है लेकिन मेरे पास थे अना आप टेंशन मतलो चलो अंकल को लेच चलो अंकल चलो अंकल तो अन्धिक अंधिर अंधिर ईलसा अधिर संअ यह दो को अचितर्व मुणार की अवादा दो कि आखको कि अम यहाद्नी है अरफ कि अक्यों कि अम्हेंदरशी होडी तो ने सुपर अखर अगरे वंकर अरे अगरी अगरें थागर कावश कि अमकी प्रेंड आपक्व वेल्कम, वेल्कम, हलो, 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 वाई साथ, कैसे हैं आप? I am fine, please welcome, welcome, please, please, most welcome. अप यांगर हंसम लग रहे हैं, नाचरली, ताइम पर डायेट, थोड़ा-थोड़ा एक्सरसाइस, मोरोवर, मन को सुकुन औ शांती से रखना, यही मेरा ग्लेमर का सिक्रिक बेखना. जड़ा माधरी को आने के लिए बोलना बिटी बैठो बिटी फिल्ट फ्री तो फिर अमाउंट ओके है ना सिली कोश्चन एक ही बेटी है सब कुछ तो सीखा है लड़की को संगित का नौलेज है ना आपको पता नहीं बिसिकली मैं म्यूजिक लवर हूं इसलिए बेटी को भी संगित सिखाया यह लड़के लोग कौन है कुक, क्लीनर, ड्राइवर, वच्मैन सिली वोरकर्स लड़की हमें बहुत पसंद है, बहुत ही शुशिल दिखती है मैं कायदे कानन के मामने में बहुत ही स्ट्रिक्ट हूं आप लग बात कीजिए आप जला बात कीजिए आप ज़स्ट कम ओके लड़की से कुछ पूछना है तो पूछ लो बेटा फ़र के लगी ज़स्ट कीजिए लगोइप, अंकिल। अंकिल कावरोउम अंकिल। आप रहे हैं अंकिल, अंकिल क्या हो अंकिल। मेरा बेटा नहीं है अच्छा इस हालत मैं तुम्ही मेरा साहरा हो बेटा प्लीज वो लोग चले जयने तक तो मैं मुझे समागा होगा अंकिल, अंकल प्लीज, बेटा ये तुम्हारी बेहन की शादी समझ के थोड़ा मेरा साथ दो प्लीज, मेरी मदद करो वो लोग जाने तक मेरा साथ बेहना मेरा मतलब आपको लेने के लिए आप चलो चलते हैं अंकल पहुदर दो रहा है शोरु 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 मैंसा होदा है अंकल मेरा बेटा चार साल से टेकसाज में जॉब कर रहा है परमानेंट जॉब इसका ग्रीन कार्ड भी आगया है क्या हुआ भाई साफ आपका चेहरे का रंग क्यों रहा हुआ है अरे बैठिए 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 प्लीज बैठिए खड़े मत रहिए आपको वह तकलिफ हो रहा है बैठिए बैठिए क्या हुआ क्या हुआ हुआ पदाए रखना पड़ता है मेरे घर में आकर मुझे बैठने के लिए बैठिए चैब कोने बैठिक यह रहा है। बाइसाब, बाइसाब के जा रहा हूँ अंकल, जबान समाल के बाद कीजिए तेरी तू होता कोन है मेरी बेटी से शादी करने वाला बाबो, निचल लो इन साब को बाद पप्पु ने आज की मीटिंग के लिए बहुत महनत किया अगर उसका काम बन जाएगा एक बार अगर उसकी कहानी कोई सुन ले तो फट से चांस दे देगा उसको गुडनी उसे यार, जस्ट उज़िए का फोन आया था उसने हां कर दिया यार, अरे मामला जम गया यार अगर उसे स्टोरी पसंद आई तो, तो मैं डारेक्टर, तो कल बहुत बड़ा डारेक्टर बन जाएगा हमें भूलनी जाएगा ना यार ऐसा मत बोल यार, तुम लोग तुम लोग तुम लोगो कैसे भूल सकता हूँ एई छोटो और एक चाहे यह बात बेबी और माधरी को पता चल जाए तो उन दोनों को सर्प्राइज देंगे लीज यार, यार, सॉरी हां, बहुत बर मैंने तुझे डिस्करेज किया छोड़ यार, दोस्ती में तो यह सब नोग जोग चलता ही रहता है ना मैं बुरा नहीं मानता हां पपो, गिव यार, दिखा देना सबको मैं एक बड़िया फिल्म बना कर दिखाऊंगा आठ साल तक इंतजार किया है मैंने अब हमारे लाइफ में कोई भी प्रब्लम नहीं होगी और मेरे माबाप का सपना भी पूरा हो जाएगा दोस्त अब हमारे आठ लुटर भी अवे थे थे पाता कैसे मारा जाता है अब हमारे जाता है अब हमारे बेवकोफ तुझे कुछ निया था मार रहा तुझे पैसिखाता हूँ इस दें गयता है मार रहा और्क वाहा हाई। झ्षक प्फक यंच प्फक प्फक और स्वलрахं़ śबब लगा आर सलुब को प्फक प्पक पपक सांग प्पक सिक पॉच प्षर मंझग वे भोच आर, बखें brilliant प्चक और सम्रोसंगered अच्छार जल्दिक उसके पेरेंट्स का है? हम लोग है उसके दोस्त स्कल्ट फ्रेक्चर हुआ है इंटरनल ब्लीडिंग हो रही है एक गंडे में ऑपरेशन करना बहुत जरूरी है एनोसी पे साइन कीजिये ऑपरेशन करना है ओपरेशन में खर्चा कितना होगा? पांच-छे लाग का खर्चा है पांच-छे लाग? जक्टर, पांच-छे लाग में सब हो जाएगा ना? हेलो, मामा जी क्या है? मामा जी, मुझे अभी पांच लाग रुपे चाहिए क्या कहा? तू यहाज से जाने से पहले यह तिजोरी छोड़के कहा था क्या? पैसे वैसे नहीं है पलीज, मामा जी मामा जी, तेरा बाप का माल है क्या? हुझतना है मेरी जैदाद है कुछ नहीं बचा कान कोलकर सुन ले तेरे बाप ने जो जमीन छोड़के गया था उसको तुसे धारू में कपका उडा दिया रह गया मेरे सर पे रखा हो 100 रुपिया चाहिए तो लेके जा तुरंद मिल जाएगा इतने दिनों तक तु हमारी रहमो करम पे जिन्दा रहा अब वो सब क्यों कह रहे हो मामा जी मैं तुम्हारे पेर पकड़ता हूँ तुम जो चाहोगे मैं करूंगा गाओ वालों के सामने तुमसे माफी मांग लूगा मेरे फ्रेंड के एक्सिलेंट हुआ है पैसे नहीं मिले तो उमर चाहेगा प्लीज मामा जी तेरे जैसा में कम मन आला है किसी कम का नहीं आइंडा पॉंड मात करना पॉंड़क मामा जी मामा जी ये क्या आजए यूएस वीजा के लिए तीन साल से पैसे भर रहे हो जानता हूं सर और दुबारा मैं पैसे भर भी दोंगा पर उसकी जान बर्चाना जरूरी है मैं समझ सकता हूं अजय लेकिन सारे पेपर सम्मिट हो चुके हैं नथिंग इस इन माय हैंड आम हेल्प्लेस तेरी पगार उत्ती है क्या हां सर मैं जिन्दे के लिपर फ्री काम करूंगा सर मेरा फ्रेंड का एक्सेलेंट हुआ है सर आपरेशन नहीं किया तो उमर जाएगा कि मर जाएगा तो एक काम कर यह पांच हजार ले जा उसके श्राद में काम आएंगे क्या काओ तो ने कम इन है मेरा खॉलर पकड़ता है लोन मांता है कहां से चुखाएगा इसका पता नहीं मूँ ठाकर चला आया पैसा मांग नहीं किदर जा रही है पपु का एक्सिदेंट हुआ है हॉस्पिटल में दिमाग खराब हो गया तरह है घर की जेवर गिर्वी लखने जा रही है अंदर रख्या मेरी माने मेरे नाम पर ये एवडी बॉंड्स खरीदे थे सर प्लीज इन्हें गिर्वी रखके इसके अगेंस लोन आरेंज करवा दीजे बहुत अच्छंचा सर मेरे भाई का अक्सिडेंट हुआ है देखो बेटी यह फाइब यार कैपिटल गेंड स्कीम में है प्लीपेमेंट के लिए कम से कम छे माइने का टाइम लाएगा प्लीज कोशिश करके देखिए सर्फोर निल पाएगा बेटी हमसे हो नहीं रहा है उसके बाबुजी को फोन करके बता देंगे क्या कहेंगे अगर हम मैंसे कोई सहालत में होता तो चाह उसा सूचता क्या कर सकता वह मेरा भी तो दोस्त है सब कुछ ट्राइक करके देख लिया तुम ही कहो ना आप क्या करेंगे हम लोग कहीं शोधार मिल सकता हैं लेकिन हमें कौन देगा एक है जो हमारी हेल्प करेगा वो हमें पैसे तो देदेगा पर वक्त पर पैसे वापस नहीं किये तो मार ढलेगा ठीक है पप्पू के लिए रिस्ट लेना ही पड़ेगा हम सब के होते हुए पप्पू को कुछ नहीं हो सकता और हम उसे कुछ नहीं होने देंगे चलो रुक जाने से पहले फिर से सोच ले सोचने और समझने के लिए बिजनेस होता है फ्रेंड्शिप नहीं कि अज़े तो पर मांगे तो नखरे दिखा रहा है क्या तो जल्दी नहीं है तो फिर तेरे भाई को पर भेज देता हूं किड्नी का कि अभाव चल रहा मार्गिट में बीस अजार भाई इसका निकालके भेज दे तूर नहीं आये ना तो चलने लायक भी नहीं छोड़ूंगा तुरे भाई को तू समझ रहा है न मेरी बात को तू ताबर तोड़ फ्रेसे लेकर यहां पर आजा ठीक है भाई प्रकास कहीं भाग गया भाई पहले ही कहता है कि उसने पैसे नहीं दिये तो उड़ा देना अब वो यहां से भाग गया तो पैसे कौन देगा तेरा बाप हमारे धंदे में यह सब नहीं चलता है अब हम सब उसे कहा कहा ढूंदते फिरेंगे बोलो और कोई काम नहीं है क्या उसके घर पेर कौन को नहीं रहे उसके बीबी है लेकिन वह प्रिगनेंट है तो फिर जाके उसको पकड़ के ला ना अरे यह खड़ा-खड़ा मेरा मूँ क्या देख रहा है ललन भाई नमस्ते क्या हुगा करन मेरे दोस्त का एक्सिदेंट हुआ है भाई थोड़े पैसे च तुझे पहले ही कहा था अगर पैसे वापस नहीं मिले तो किसी की जान लेने से मैं बिल्कुल भी पीछे नहीं अटता हूं समझ गया ना भाई गलती हो गई भाई जैसे इंसान को जीने के लिए सास की जरुरत पड़ती है उसी तरह पैसे हो की अब तू पैसे लेकर आया है थैंक्स मही इन पर नजर रखो यह लीजे पैसे पाप्पु रूम नमर फोर में चल्ट करवा हूं चल्ट चल्ट इस कंडिशन इस स्टेबल पर सर पर 35 स्टिचेज लगे हैं राइट इस अंकॉंश्यस लेकिन दरने की कोई बात नहीं है जब तक उसे होश नहीं हाता हमें उसे उब्जविशन में रखना होगा तो इस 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 आप लोग जा की देख सकते हैं थैंक्यू सर्ट झाल क्या हुआ डॉक्टर डॉक्टर ने काया आज ही ने डिस्ट्राज मिल जाए या बैठिये सर आज डिस्टार्च करेंगे कहा था बैठिये ना या आज आज आपके दोस्त की हाला ठीक है सारे टेस्ट रिपोर्ट्स बहुत ही नॉर्मल है आपका दोस्त कुछ नसीब है आप जैसे दोस्त कि मिले अल्डवेस्ट अ पर पर अ कुछ अ कुछ अ क्यों रहे अभी इदक तेरा एक हाथा नहीं हुआ क्या भाई बाई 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 भाई भाई अभी होस्पीटल से आये दो तीन बीर में दे देंगे क्यों रे तू मुझे घोचु का ढखन समझता है क्या तेरे जैसे कितनों को मैं रोस देखता हूं समझा भाई हेल्थ प्रोब्लम है थोटा टाइम देदो ना तुससे मैंने पहले ही कहा था ना कि मुझे कहा तो फिर आयम अनुट करता हूं ना तो पुलिस वाले भी बीच मैंने की इंमत नहीं करते हैं छे लोगों को काटके फैक्त दूंगा पार्ट करके बाजार में बेच दूंगा मैं इसमें मेरा और मेरी बेटी का कोई हाथ नहीं है लिए इस प्रावलम कह रहे हो ना इसलिए दो दिन का टाइम दे रहा हूं रुपे वापस करो नहीं तो मरो अब तुम लग सोच लो कुछ करते हैं अभी क्या भी रूम खाली करो रुपे जब तक मुझे वापस नहीं दोगे ये शहर छोड़के नहीं जाओगे नहीं तो तेरे को भी मार डालूंगा जाने मत देना इ नहीं तो जैखून, डिसाइट कर लो लललन हमें छोड़ेगा नहीं, मार डालेगा मार नहीं तो, हमारा पपू तो बज़ गया ना हमारा पपू तो बज़ गया है, लेकिन हम लोग कैसे बज़ेंगे वो तो सुचो उससे पैसा नहीं लेना चाहिए था, अब हम पैसे कैसे चुकाएंगे, यह सब कुछ तेरी वज़े से हुआ है यह क्या कहा तुने, मेरी वज़े से लललन हमारे पीछे पढ़ा है वह सही तो कह रहा है, हम लोग ने का उधार लेने के लिए, तुने अपने मन से उधार लिया, तेरी वज़े से हालत हुई है चल्लाने से कोई फाइदा निया, क्या करते है तुम लोग चोरी करते है, बैंक लुटते कुछ भी करते, यह नोबत तो नहीं आती तब नहीं की तो क्या हुआ, अभी तो कर सकते हैं, पागल हो गया है क्या, तो फिर ललन को ठूक देदे, मुश्किल लग रहा है, अगर नहीं किया तो हम लोग मरेंगे चोरी करने की सिवा हमरे पास, और कोई भी रास्ता नहीं है लाइफ में, अभी रिस्क लेंगे तो ही जिन्दा रहेंगे, मैं कुछ भी कर सकता हूं, लेकिन चोरी नहीं कर सकता, तो फिर ठीक है, हमें यह करना ही होगा, अपने फ्रेंशिप के वास्ते, अगर हम लोग यहा दो दिन का टाइम है, जो भी हो, मेरा दिल बिलकुल नहीं मान रहा, कैसा नहीं हो साथा कि इसी अलावा हमें और कुछ करें, तु क्या बगरा है, हमारे पास सिर्फ एक ही रास्ता बचा हुआ है, ने तो सब मारे जाएंगे, ठीक है, तुम लोगों की मरजी है, तुमें जो हतरा बहुत है, सेकरिटी वहां पर एक्दम टाइट होगी, हमारे ऑफिस में करेंगे, वो सही रहेगा, हाँ, एटीम सेंटर में पहुंचाने वली कंपनी हमारे शहर में बहुत सरी है, उनमें से हमार ये एक है, एवरी मॉर्णी ड्यूटी वहां पर चेंज होती है, उस वक सेकरिटी कम होती है, वो टाइम बेटर रहेगा, जरूरत नहीं, बताएंगे तो डर जाएंगी, सिर्फ आदे गंटे का तो काम है, लड़कियों को बताने की जरूरत नहीं है, वो यहीं आ रही है, यहां क्या कर रहो, कल कहां से पैसे लाओगे, कुछ सोचा है तुम लोगो मेरी बात को समझो, तुम समझो, हम कल तक जख मार के पैसे लाएंगे और उस ललन के मूपर पैसे मार के आएंगे, तेरा तो धिमाग खराब हो गया, बेपी सुनो, अब क्याओव, रहीं है, तुम लोगो अब क्या हुआ, रुकिया, मेरा फोन का गया, अरे, यही होगा, चल तू, चल जल दी, रुको, मैंनी याओँगा, अगर मैंनी याओँगा, अगर मैंनी तो वोग मुझे पहचान लेंगे, और उपर से मेरा जगड़ा भी हुआ है, अगर तू नहीं आ रहे, तो मैं भी नह हुआँगा, तू चुप कर, वो जो कह रहा है, ठीक कह रहा है, उसे और लोग पहचान लेंगे, इस प्लान पर हम दोनों को ही काम करना पड़ेगा, लेकिन मेरी बात तू सुन, चुप रे, तू सुन, तू निकल, आरे गंड़े में पहुचाएंगे, ओके, फटू चल, चल चल्से निए, ऑग अत प्लान लेंगे, इस प्लान अदएया थरो घ्तबारा है, तू सहत झाल्सी के लिएमान लेंगे, चल मेने हो जारे में हो बhetुचाएंगे, तू ह班one raising कते हुचा है, ंह फो जह जह तू झान मेंदें है, गगे, प defence, पहांबाएंगे, जह प्म्ह दौ कर दो. प्रुब्स प्रॉब्स एंस आपने पिर प्रॉब्स पेड़ है! यहां सीसी कैमरा तो नहीं होगा ना नहीं होंगे चल्ट यह क्या यहां दो कुछ भी पैसे नहीं है उसने दो कहा था कि वही तो करना करते हम चल्ड यहां से विल फिल जल्दी त्याजना निगा देखा जल्दी त्याजना निगा देखा सर वो हमने हमने कुछ निए किया पैसे नहीं है बीस करोड़ गया हैबें सर 20 करूर्स मुव आप जरब पुली स्टेशन आई भूलन फॉम M.S. Security Services in the city अच सुछे में मिले दो अकटी और प्रादियों को पुली ने पनी कस्टिडी में ले ले लिया है और उनके साथ एकिगा जानी है यहिए है मुष्टिती में वी जूरी की जाच कैसी भी कृष्मोहन गोड अपनी देख्रीड में कर रह है एक पैसा भी बाहर नहीं जाना चाहिए सब अफिसर्स को एसमेस कर दो ओके मूव ओके सर आप बताईए कैसे हुआ अपनी गलती मान लो नहीं तुम मार मार कर एक एक पैसा निकालूंगा सर हमारी बात का यकिन के जाएंदो अपराधियों को दीज दिन की रिमान पर पुलिस कस्टिडी में भेजते हुए इस केस की सुनवाई अगले महीने की 15 तारीक तो होगी सब्सक्राणे हुए अखरेए लिएजी हुए इस करताईबरे लिए करना मससलिके में, झारिए लिए फिजस nat Марएबरे अफिए HCV जैन सब्सक्राणे, और एक विए अभाए यांजा जी है जलो जलो अंदर जलो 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 तब ठीक से रखो जी सेर मेरी नहीं गौचो तुमारी मेरी के लाइजा कि चराज कर रहा था चलो जलो सर्य दिवार के रास्ते भागने की खुश्रिश कर रहा था नहीं सर्य मैं तो डिवार के जाज कर रहा था यह देखा है ना? डॉल ढूंगो और अगे शुरेंढर मोहन पर गुस्टर केस ज्रा देना लीजे सर अरे ये फाइल नहीं लाटी दे मैने नही गौंचू तेरी यह लीजे सर वह हो जो किया था रहे रहे आपके नर्शे में जपकर तुर नर्शे में कुछ भी करता रहेगा क्या आप तर्यों को मारा कित्ळा दर दो रहा है तुझे तुमें अभी मैट्स लोटिया पथन टके मेरे सामने कोई गलती मत करना डॉन नूमबर वन से लेके बदमाश नूमबर वन तक सब को सीधा किया मैंने यहां उनली एंट्री है एक्सिट बिलकुल नहीं यहां सब कुछ मेरे इशारे पे चलता है कुछ भी गलती हुआ तो सीधा मरीश पूरी के पास भेज दूगा आज तक मैंने कोई ग अगर तुम लोगों को अपनी जान प्यारी हर्ता समल के रहना समझें में लोगों का क्या हिसाब किताब है इस करूट की रॉबर की है इन दुनों को अंटा सेल में डालो बाद में नहीं पड़ता हुआ है मैं कमिन सर इसे तो ऐसी फिगर है कि जैसे इसके घर में चोड़ी हुई है क्या हुआ रॉबरी केस का कुछ इन्फोर्मेशन मिला क्या आपको सर चार लड़के थे उसमें से कोमा में हैं दो लोग पकड़े गए एक भाग गया हम बहुत जल्दी उसको भी पकड़ लेंगे सर स्पेशल टीम को भेजा है सीटी से बाहर जाने वाले सब रास्ते पे सिक अरे मेरा मतलब है कोमा से बाहर कब आएगा बहुत सवाल करता है अब आप क्या करेंगे फॉरंसिक रिपोट आते ही सर लाइट डिटेक्टर एग्जमिनेशन करेंगे कब करोगे जब वो पैसे लेके फॉरंस चले जाएंगे तब करोगे पैसे मिलेगा तो आधा तो तू ही जह में खोड़ा भाई ए चिकने आइधरा इधरा के बैठ आजाए अरे बैठ पर आजाए अरे बैठोर अराम सिकाए है इनको एक्स्टांड दे नोगें खाओ भाई चिकने तुम लोग को यहां से बाहर निकालने का रास्ता बताता हूँ तुम लोग अन्यों जो बैंक रॉबरी के ना उसमें से लाग रुपय मुझे दे देना अरे क्यों अपनी जंदेगी जेल में बरबात करे हो बाहर जा के आश करना भाई वो चोरी हमने नहीं किये ये एक स्टांडर आप ही कहो अरे चिकने एक बार सोचके देख ले हमारी जिन्दगी तो बरबाद हो गई और उस करन ने भी हमें धोका देकर भाग गया हमें पूरी लाइफ यहीं बितानी होगी हमारी बात कोई सुनना ही नहीं चाता और यहां सब पैसे कहां है पैसे कहां ये कहकर पागल कर देंगे और अब जेलर भी हमें पूछेगा यहां सब के सब एक जैसे है क्यों रे मच्छर काट रहा है क्या ने तिम लोगे ने जैसे जैसे सोचा था, वो परफेक्ट प्लाइन, अगर सक्सिस होता तो इस वाक्त, तुम दोनों मिलकर बैंक कोर में इधरेक आइटेम, इधरेक आइटेम दोनों पुगल में दवा का मसाज का माजा लेते रहते हैं, फुल मस्ती में एंजॉय करते रहते हैं सर सर हम लोग सच के रहे सर सर हम लोग ने वो चोरी नहीं किये बाट सिदे एक्स्ट्रा मत बोलो तुम दोनों रंगे हाथ पकड़े गए हो बिल्कुल सही का सर लेकिन हमारे एक और साथी था जो हमें दोका देकर भाग गया सर अरे तेरे फेस पे तो सारी दुनिया के लुटेरों का मैब बना हुआ है बच्चे इसमें मेरे क्या गादिये और तुमारा वो साथ ही वो लुटा हुआ माल लेकर कहीं दूसरे जगा तुम लोग का इंतिजार कर रहा हो गये न ऐसा हो सकता है क्या सर तेरा उमर क्या है 24 सर गये काम से ये छोटी से उमर में इतना पैसा लेकर क्या करेगा फिल्मों में पैसा लगा सकते ते लेकिन अभी हिंदी फिल्मों की मार्केट ज़रा टाइट है अभी पैसा बिल्डिंग बनाने में डाल दे इंवें इन्वेस्ट अंदर पूरी छूटे, सोच के बता क्या करना है? ओके सर, डील पक्की समझोड़। बहुत अश्यार लड़का है रहे तू ओके, और अब हम लोग पार्टनर्स हैं इनको फाइब स्टर ट्रीटमेंट दिया जाए हां ए, क्या तू पागल होगे हैं? ये एग्रिमेंट की क्या बात कर रहे हैं? छोड़ रहे, अपने बस पैसे है नहीं है, कोई नहीं मानेगा कल क्या होने वाला है वो पता नहीं है, कम से कम आज तो चैन से जी लेंगे लेकिन बाबू, मुझे तो बहुत डर लग रहा है और मुझे बहुत ही मज़ा आ रहा है, चुपे फट्टू, पुलिस से ज़्यादा तू परेशान कर रहा है पता नहीं दोनों अंदर क्या कर रहे हैं? अंदर हो क्या? अरे भाग गई क्या? जेलर साब ने काया, तुम लोगो फाइस्टार ट्रिट्मेंट दिया जाए क्या चाहिए सर, टी या कॉफी? जो आ पिलाएंगे, पिलेंगे सर चलो, जेलर साब ने तुम लोगो छोड़ दिया है, लेकिन मैं नहीं छोड़ूंगा सर, सर, छोड़ दीजी सर अरे, तू इधर हाँ, मेरे साइड में, जेफटी के लिए कही है सर, हमें क्या काम करना होगा? नहीं नहीं सर, आप तो बैंक रॉमरी करके हैं, आपको इस सब करने की ज़रोत नहीं है, सर, सुरल में आपका दूसरा दिन है, जेलर साब आपका इंतिजाम करने में बीजी है, तब तक टाइम पास कर लेते हैं क्या रेक अपड़े ठीक से धोने ही चलता, हाँ, नहीं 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 करेगा, तो याद रखना, एक-एक को टुकड़े-टुकड़े कर डालूंगा मैं, मैं बहुत खतरना का अत्मी है, यहां रहना है, तो वोच करना पड़ेगा, जो मैं कहूंगा, इस जेल का बाद्शाव कि यह मेरी जागीर है, समझ गया ना, कोई मस्ता काना लगा, यहीं, हम सबका बाप है यह उसका भी बाप है, वई सौन, यह को रहे है, इसका नाम नाना है, शहर का सबसे बड़ा भाई है, कब्जा, चोरी, डखेटी, बैटिंग, जेल के अंदर बैटके करता है, और करवाता है इससे सब लोग डरते हैं तुम लोग भी जड़ा इससे संभल के रहना भाई ना भाई कौने भे भाई करीना के फैन है क्या तेरे वो क्या करना है वो क्या है बाई मैं करीना को जानता हूँ क्या बोला उसने वह करीना को जानता है यह बूल रहा है अरे करीना को पिजट करना भूल गया तू सौरी भाई वह बेवों के बहुत ख्लोज है भाई एंदर आ रहे टूट तो बीज करोड की बैंक रोभरी केस में अंदर आया भाई क्या नाम है तेरा बाबू भाई मैंने का मेरा नाम बाबू है भाई और आप तो भाई है भाई अभी इसको क्या बोला तू वो मैं करीना करीना मेरी बहुत अच्छी दोस्त है तेरी तो वही बेबो बेबो बाई ठीदर खड़ा है ठीक गो भाई यह फिर मेरे दिल में दर्द क्यों हो रहा है मारोगे तो नहीं न बोल करीना को कैसे जानता है तू मेरा दोस्त असिस्टेंट डिरेक्टर है न उसने मिलवाया था ख्लोज है बहुत ख्लोज है छुके देखा था क्या वो बस दो तिन बार बस उससे भी जादा नहीं होच्टर तो हम लोग लोग ख्लोज फ्रेंट्स हैं ला तो कभी-kभी हो जाता है बस जादा नहीं इसमें तेरी गल्ती नहीं बेबो इतनी कमाल कि हो जाता है ज़्या बैबो आप से शादी कर लेकिए तो सेफ क्या होगा ऐसी कोई बात नहीं है बस मुझे दी हुई सारी चीज़े है वैसे करीन अगर आपको मिल जाए तो आप क्या करोगे बजा जाएगा लाइफ सेटल हो जाएगी उसके कांदे पे हाथ रखके आखों में आखे डाल के बस एक फोटो निकलवानी है यार चीक है बाई मैं होना दिर्वा दोंगा एक बार मिलवा दि साला कप्रे ठीक से जोना नहीं तो में तेरे को तो जालूँगा अज से तेरा सारा काम मेरे आदमी करेंगे तू जाके सोजा ओके तू आराम कर जाके जाए जब भी मैट मैंने सो बार देखिए ए बाबो तू आरा जाए दरा क्या रहे जेलार बाबु से गाम में गया हां हां जादागरी करता है बस थोड़ी दिर में आया भाई उसने तरे को काई को बुलाया वह क्या है सर कात्रीना के फैन है सर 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 यह सब एग्रिमेंट बगरा बहुत जरूरी है कि सर वह क्या है पैसे हमारे पास तो नहीं है उसके लिए हमें बाहर जाना पड़ेगा सर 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 अपनी इतनी जल्दी क्या है दो तीन साल बाद एग्रिमेंट कर लेंगे तो कैसर है का सर यह बहुत ही अडियल है बहुत ही नहीं मान रहे है अपनी इसकितों में गोड़ा पे मेना सट्डिया गया है थी तो चुपकर नहीं अंधर जाओ याने सर वो जल्दी जाओ अंधर का मैटर जल्दी फिनिश कर क्या हो और अजय माधुरी यह चोरी मैंने नहीं किये जानती हूं तुम ऐसे करने के सोच भी नहीं सकते लेकिन इसब हुआ कैसे उस लल्लन के पैसे लोटाने कले और कोई चारा भी नहीं था करन ने धोका देकर वो सारे पैसे लेकर पता जूआ अब क्या बचा है सब कुछ तो खतम हो गया है चुपो जोड़ो नो घुट चुछ भी करूंगा कैसे भी करूंगा लेकिन अपने दोस्त को बचा लूँगा यहां तक ही चोरी भी करूंगा मतलब तुम भी मुझे अवी चोड समझे लगयों क्या और ने तो क्या क्य सिवा हैं मैंने तुमारे साथ कोई जूट नहीं बुला है हां चोरी करने गये थे लेकिन की नहीं तुम्हें इसने क्या दुख है मतलब मुझे इस बात का दुख नहीं बिलकुल नहीं है अगर होता तो इस वक्त हमारा साथ दे थी हम लोग ने जोक कुछ भी किया दोस्ती के तो वो सही था गलत नहीं बता एक बात बता दो दिन अगर हम लोग कही और काम करते तो हमें पास लाख रुपे मिलते नहीं मिलते यार भाण में क्या है सब तू बता तू मुझ पर विश्वास करेगी है किसी और पर अच्छा इसका मतलब तुम चोरी करोगे तक करोगे और हम लेजा लेजा इसको बागल खाने में में तुमारा बैबी बाबु यह नाम बाबु तुम्हारा बेबी बाबु है इट्स बेबी, सुपर आइडिया है ना, आँटी, आपकी बेटी एकदम खुश है, आपको टेंशन लेने की कोई जरूरती है, इससे आगे कभी मा की कमी मैसुस मत करना, कल तक तक तुमारे साथ जो कुछ भी हुआ, मुझे कुछ लेना देना नहीं, लेकिन अब तुम मेरी हो बेबी, मुझे पर यकीन करके इतनी दूर आई हो, अगर मैने कुछ कर दिया तो, तो कर लो ना, मैं तो तुमारे ही हुँ तुम से भी छड़के नहीं जीना, रहना नहीं है तुम बेना, तुम संग है सत जीना और मरना तुम से भी छड़के नहीं जीना, रहना नहीं है तुम बेना, तुम संग सात ही है जीना मरना तुम से भी छड़के नहीं जीना, रहना नहीं है तुम बेना तुम संग है सत जीना और मैं नहीं है मन का आलम कहना सके हम, जाहूं हर दम संग जीना प्यासा मैं हूँ, हाल दिल रख दूँ, सामने तुम्हारे नादर ना तिरी मेरी प्रेम की कहानी, चारो और मुझो की रवानी तरसे हाँ ये मेरी जावानी, बस खरो न जाय ना दनी देखो देख उठी है चिंगारी, और न मुझे तड़ पाना तुम्हें दिल देके कर ली दिल लगी, मुझे से चड़ो शर्माना बीत जाई हर रहना, बीचे नीना सहना, जार हुए दो नैना, तेरे बिन जग सुना झाल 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 कल क्या होगा कोई जाने ना प्यार का घूंगट उड़ लेना दरियां बहता लग कोई कवी ता कवी बन जाओं कह दो ना बज दिल में प्यार की रागिनी बन जाओं मैं तिरी योगिनी ना जन प्यारी अजनवी कैसे बदर दे जिन्दगी तुम हो इतनी प्यारी सनम कैसे सभालूंगा मैं तुम्हे भर के मेरी इन बाहों मैं लब को सजा दूंगा मैं बीत जाए हर रहना बेचे नीना सैना चार हुए दो नैना तेरे बिन जग सुना तुम से भी छड़के नहीं जीना रहना नहीं है तुम बीना तुम संग है सत जीना और मरना सब जगा ढूंडो सार तुम लोगो को कुछ मिला क्या कुछ नहीं है सर ओफिस एड्रेस और पर्मानेंट अड्रेस के लाव जगा जरा ठीक से ढूंड के देखो क्या वात है सर क्योड़े इसमें तेरा भी हात है क्या है सर मेरा तंगूट भी नहीं है अच्छ यह क्या है इफ डोंट रिस्क एनिफिंग रिस्क एविन मोड लड़को को तुन्हें अच्छी तरह ट्रेंडिंग दिया यह यह जगा यह तो ब्राउन शुकर भावन शुकर यह तो ग्लुकॉस का पारदर है तुम लोग घर की तलाशी लो ठीक से देखो चप़े चप़े चान्मारे को जेल में चुपा दिया तुने एए कौन है रे तू सर इसे के उधार के पैसे लोटाने के रिए उन लोगों ने चोरी का प्लान बनाया था क्यों रे लड़की उससे शिकायत कर रही है यह क्या बहुत बड़ा तोप है क्या क्यों रे पैसे तू देगा या वो लोग देंगे मुझे कुछ नहीं पता है मुझे मेरे 5 लाग चाहिए दो दिन बाद फिराओंगा नहीं मिले तो तेरे घर को तुझे रेंट पर देदूगा मतलब ये लोग पब्लिक को पूलिस को दोनों को धोका दे रहे हैं नहीं सर वो लोग ऐसे नहीं है तो फिर कैसे है बोलो तो पैसे कहा गए बोलो इसकी हाला तभी कैसी है इसे भी अभी तक होश नहीं आया जल्दी से इसे होश में लेकर आओ, नहीं तो, पॉलिस का ट्रिट्मेंट देंगे ऐसे क्यों बोल रहे हैं सर? ए सुन, चैलेंज करके जा रहा हूँ, आज वो लोग सच बोलेंगे नहीं तो मरेंगे तूझे तो मैं नाटा करता है, कमान मूब सब पर्फिक्ट है ना? यू के परसीड सर्थ मैं तुम दुनों को लास्ट चांस दे रहा हूँ, ये लाई डिटिक्टर है, इसके साथ जूट मत बुलो, पकड़े जाओगे मेरा नाम? कृष्णा मोहन आईपियस अब तुम कहा हो? जेल में चोड़ी के प्लान में और कौन-कौन था? मैं अजय और करन, हम तीनों ने मिलकर प्लान बना है, छे बजे वहाँ गए, सेक्यूरिटी को पार करके हाँ, कमान, स्पिक आउट में, स्पिक आउट स्ट्रॉंग रूम में एंटर हुए है, और उसके बाद? एंटर हो के देखा कि हाँ, बोलो, बोलो, आगे बोलो पैसे नहीं है नहीं थे? अगर तुम सब के सामने बोलने से डर रहे हो, तो मेरे कान में बोलो, कम पैसे नहीं थे, सर मुझे लगता था, तुम लोगों पर चोड़ी का गलत इज़ाम लगा पर तुम लोग मामूली चोड़ नहीं हो, प्रोफिशनली ट्रेंड हार्टकोर क्रिमिनल्स हो सर प्लीज, हमने कहा ना, हमने चोड़ी नहीं किये, हम क्रिमिनल्स नहीं है, सर पागल हो जाऊंगा चलो तीसरे का पता बता दो, तुम लोगों को छोड़ दूँ अगर आपको पता चल गया तो बताएगे, सर, हम उसे मार कर दुबारा इसी जिल में आ जाएगे, सर पुलिस के साथ गेंप कर रहा है सर, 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 रूट जाएगे, सर मेरा भीजा कर रहा है, ACB कृष्ट मोहन से दूँगा एक जापर मेरे आदमी है, इनके साथ ऐसा नहीं करने का चलो, तुम लोग जाओ, जाओ, चल जाओ, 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 असली चोर को छोड़के, इनको मार रहा है, ये दुनों सच बोल रहे थे, सर कबाए, जाओ, दुना, तु कम देख लूंगा, मैं सबको देख लूंगा, उस ACB को भी चान से मार दूगा, थैंक्स बाय, एक काम करना, एक बार, करीन से बात करवा ना, करवाना, लीज, लीज, करवाना, वो करीना अभी कहां मिले, अब मुझे क्यू देख रहा है भाई, चल करिना को फोन कर कर डेना नंबर करिन मुझे मालूमें है टेंश्ism बतलो कर नंबर करेना का नंबर ना अभी लगाकर बाद कर वाता हो है रिंग हो रहा है भी हलो करिना रॉंग नंबर अरे रलॉद बॉल रहा हुआ अलो तुम्हारी कसम मेने छुड़ी नहीं कि वो पूछे यह मेरा हाँ चल कैसा है तो मुझे क्यों बोल रहे हो मैं तुम्हारी कौन हूं औरे सौरी बोला ना भी बोलती है मेरे गुसे में किता याद रखू किया ने तुम बात करो अरे बोल दिया गुसे मेर इतना दिल को लगा कर बैठी हो तुम्ही ने तो कहा था कि हमा स्बाइर बीच कोई रिश्टा नहीं कहा था लेकिन यह बात करो कैसे हैं अप इस पर कि लिए मैं कितने सालों से इंतिजार कर रहा था अब मैं पागल हो जाओंगा बस बहुत होगा है हलो यह बताओ जेल में वो इतने साल किसके लिए वेट कर रहे हैं वो क्या है जेल में अपने नाना भाई है ना वो करेना कपुर के बहुत बड़े फैन है अच्छा फोन रख दो मुझे ज़रूरी काम है अरे इतने शल्दी अरे पूंचाओ ना थो मेरी बात नहीं सो लोगी तो और कौन सुनेगा मैं तुमारा बाबोर तुम मेरी बेबी हो ना चाकलों से छोड़ो मुझे संझाने के कोई जरूरत ने संझे वहां ये शोर कैसा? वो तुम्हारे पागल खाने के लोग यहाँ पर आ गए है प्लीस बेबी यार, सॉरी बोला ना अब इतना गुस्ता रो रहे हैं तो कैसे चलेगा हा? तो में को मुझे क्या करना चाहिए, चान तोड़ के लाओ, तारे तोड़ के लाओ मुझे चान तारों की जरुवरत नहीं मेरे लिए मेरा बाबो ये सब कुछ है बात में बात करते हैं, ठीक है? भाई बात करेंगे, एक बार और बात कर लो अगर मुझे वक्त मिलेगा, तो मैं आप से आकर जेल में जरूर मिलूँगी अब ये फंटर से एमोशनल हो गया, बेभी बात में बात करते हैं, मैं फोन रख देता हूँ भाई, जा हो गया, चोटे आगले लग जा, ये कुछी के आशू है, चोटे, खुछी के आशू है, तो मारे लिए में कुछ भी करूँगा, तुमने मुझे अपना दोस बनाया ना, क्यों रो रहे हो भाई, पेरी बेभी मुझ से कह रही है कि ठीक से रहना, ये आशू कैसे पागल हो जाओंगा, किसे पून पर बात करवाया, बेभी से, फिर इसे केसे मैनेज किया, इसको मैनेज करना मेरे दाय हाथ का काम है, बॉस, फिर बेभी से क्या कहा, मैंने उसे कह दिया, तुम पागल हो गयो, प्रॉब्लम सार्ट, ये लो कौन है, कौन है तुम लोगों को को बाहर ले जाने आया हूं सच में थैंक यू सर आमें ना जानते हो भी हमारी हेल्प करने के लिए हमें क्या करना होगा सर तुमने जो पैसों की चोड़ी की उस बीस करोड में आधा मुझे दोगे तो सर वो पीस करोड हमने नहीं मुझे पता था तुम लोग एही कहोगी उस बात को सच मानने के लिए I am not a fool देखो फर्शाद मेता चार्ल्स शोबराज करीम किल्पी छोटा राजन जानते हो ना ये लोग भी पुलिस से भी आज से बच नहीं सके तो तुम लोग क्या चीज हो बच्चे हो तुम लोग बच्चे बहुत बच्चे अगर वो बीस करोड पुलिस को मिल गया तो तुम्हारा लाइब खतम तुमसे प्यार करने वाली लड़कियों की जिन्देगी भी खतम तुम्हारे बारे में मुझे ये सब कैसे पता सोच के हरान हो रहे हो ना तुम्हारा नाम है बाबू गाउं, अभिलाश पूर मामा के साथ रहते हो बेबी से प्यार करते हो तुम्हारा नाम आजै सेम विलेज गल्फरेंट माधूरी तुम्हारी ख्वाइश है अमेरिका जाना है न अगर ऐसा नहीं हुआ तो जिन्देगी जेल में ही खतम हो जाएगा तो तुम्हें मन्जूर हो तो इस देश से बाहर विजबा दूँगा दुबाई गल्फरेंट लेके सेटल हो जाओगे तुम्हारे लिए वन और अउनली आप्शन वही है ये है मेरा विजबिंग कार्ड अल्मोस्ट तुम दोनों के लिए ये गेट पास है एनी टाइम फोन कर दो मैं हाजिर हो जाओगा मेरा नाम सोनु सेट इस शेहर का बादशार तुअचयला अमेरिका जाने से अच्छा है हम सब लोग मिलके दुबाई चले जाते हैं तु खा धादा सोच में ते रॉक्चा भाई और रॉक्चा हुआ क्या हुआ किया भाई वहा क्या मतलब अरे इसनो हमारे नाक में dumb कर कर हुए है जियो डूक जाओ ययाँ रूक जाओ ऑब mr तू रुक रहे ना बाही तुम्हेशकर छाना परुब्लम सौलए है उन्हेकश के लिशेयों किinas व्शेयों था लोक है यéch दो साल को सानने तूर के साहरा है कोशिश कर रहा हूं यह तो मुझे रहा हुआ है इत्रह इत्रह दो साल के लिए हम रहया और अभी मार खाए थे बहुकुफ कई का चलो रहे सोरी सरी सर्ट क्यों कि अज तक मुझे किसीन इंसान की तरह यह नहीं आगे से आसा नहीं होगा बाई मां का समभाई अबे सौन जहां पर भी रहना है खूशी से रहना चीए हां चला बेपने कप्रे बदले और रोना बण करिए यह बाज में नहीं जीतने लिए बाबु आप अभी आता हो भाई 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 वह दरसल बेबू जो है ना उसे छोड़ना एक बात बता तू अशा है रहता है क्या यह चोरी का केस पैसा इस बारे में पोई टेंशन नहीं किया तरेगो टेंशन लूंगा तो जी होंगा क किसी और पर निकालूंगा अपनी टेंशन और फेलाऊंगा इसे अच्छा है यह दो दिन की जिंदेगी चार लोगों के साथ हसते वे बिता दू यह टेंशन तो लगे रहते है इनको सर पे गौन लेगा जेलर का जनम दिन है ना खाओ भाई खाओ अर तुम भी खाओ भाई यू गया है यू आया बस दो मिनिट आज जेलर सक भाई जनम दोस्त मिठाई क्या हो गया कल तो मारी फासिया इसले दुखियो हूँ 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 इस सिस्टम पे घुसा निकल लो ना मिठाई क्यों पेग दिए वह बड़ा धीट है ना इसके लिए मैंने उसे मिठाई नहीं अरे वो सब छोड़ यार बटी बड़ किदर है फाइमली के साथ बाहर जाके अभी आया है बात है हमारा राक्षज जैसा जिलर भी रोमेंटिक ह बाहर से राक्षज जैसा दिखता है लेकिन अंदर से विलकुल कृष्ण का नहीं की तरह रोमेंटिक है तुने कुछ किया क्या विच साल कुमर में यहां था अब तीस साल का हो गया हूं सारे सपने तो ऐसे ही रह गए इस जेल में कौन है अपना जेल क्या जेलर भी हमारा है वैसे आज बहुत कोशी का दिन है घर में आभी आता हूं कों सी फिल्म देखने जा रहा है और अबस चोटी-चोटी मिठाई यह ते अरे असा कुछ नहीं है रात को पिरिया नी बन वाओंगा उँगा इसके साथ अगर कुछ पीर बिने की विवस्ता हो जाए तो क्या कह रहा है पता है जब लोग चाते है यह यह जल आ है यह दो है क्या रूल का है साया आपने कहा पना है आपने चाहामिट गया गर्वर तो नहीं होगी न होहीं दो हमार अब कितर्च चैनल तो अधिच स्वर्द में मॉलाइगि अरे अरे जुन आहा सार बाबोजी तुम पीना, अरे लोना, पीलोना बाबोजी तुम पीना, अरे लोना, पीलोना अज मैं क्या करूँ जुगू ना चुगाऊं हो जाओ तुम, सब उठो जुम, भेजे में बात मेरे उतारो तुम मैं तो ताटु मैं ना, तु लड़ाले अजनाए ना, हो जाएगी अब तेरी छुट्टी कुछ भी आजमा नशाए अन जाना, इसे बच के तु न जाना, अब लोग करे जैसा भी दिखा तु जलवा बिंदासू, फीके बिंदासू, ये दुनिया में मैं पिंदासू, समझें बबुजी तुम पीना, अरे लोना, पीलोना सबस्तसाद है मेरे जैसा नहीं कोई और दिल वाला मस्ती में जुमोना और छोड़ो रोना धोना ये चार दिन के जिन्दगी यो गोजारना बाबोजे तुम पीना अरे लोना पी लोना आज मैं क्या करूँ जुम ना चुकाऊं अजे गिर के ना रहू यू मत छेड़ना आजाओ जुम सब उठो जुम भेजे में बात मेरी उतारो तुम मैं तो था तु मैं ना तु लड़ाले अजनायना हो जाएगी अब तेरी छुटी कुछ भी आजमा नशाये अंजाना इसे बच के तू न जाना इप लोग तरे जैसा भी दिखा तु जलवा मैं तो था तु मैं ना तु लड़ाले अजनायना हो जाएगी अब तेरी छुटी कुछ भी आजमा नशाय अन्जाना इस बच के तू न जाना इपर लोग करे जैसा भी दिखा तू चल्वाँ अरे गाव भाई गाव अरे है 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 चलो तुम लोगों के साथ दो पल नाच गाकर ये भूल गया था कि हच मेरी फासी है आज तक तो मैं लोगों को सिर्फ मारता ही आया हूँ क्योंकि मैंने जिहाद का रास्ता चुना था लेकिन आजे जाना किसली जिन्दगी वो होती है जो दूसरों के लिए जिया जाए सिर्फ अपने लिए नहीं असल में जिहाद वो होता है जो दुनिया भर में अमन और शान्ती कायम करता है इसी सोच के साथ मैं अलविदा लेता हूँ अल्ला से मैं यही दुआ करूंगा कि अगले जनम में तुम्हारे ही जैसा बनूगा हलो अगली बात नहीं करूंगा अगली बार फोन नहीं करूंगा बार टालूंगा कंफर्म हुस दिस याद रखना हलो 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 मादुली बोलो बेबी अजन्ती बाबु आए जैसे मिलना होगा मैं भी तुम्हें अभी फोन करने वाली थी साथ चलिए अजे की वीसा पेपर्स आगे हैं तीन दिन बात स्टैंपिंग के लिए जाना है मेरे पापा ने मेरी शादी का ही और तैय कर दी है मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहे कि मैं क्या करूं तुम्हारे बिना में जीन नहीं पाऊंगी अजे मैं मर जाओंगी इसके सिवा मेरे पास और कोई रास्ता नहीं है मैंने अपनी जिन्दगी में जो भी कुछ चाहा वो मुझे नहीं मिला माधुरी मुझे माफ कर दो तुम्हें पापा की बात मान लो शादी कर लो तुम खुश रहो मुझे डर लग रहे बाबू मुझे किसी का फून आय था चोरी कुबूलने के लिए कहा है तुम्हें नहीं तो माट डालेंगे उसका नाम क्या है मुझे नहीं मालूम उसने कुछ बताया नहीं एनिहां तुम लोग ज़रा संभल कर रहना और अजे को समझा देना हम लोग द उटेंशन मतले यार कुछ नहीं होगा सच मैं चुपकर तेरी वज़े से मैं यहां सड़ रहा हूँ मेरी जिन्दगी बरबाद हो गई है मैं क्यों तुझे बरदाश करूँ तु मेरा भाई है या मेरा साला सब कुछ ख़दम कर दिया तुने मैंने अमरिका जाने के लिए क् बचपन में माबाब गुजर जानी के बाद हर किसी ने मुझे तुस्से दूर रहने को कहा लेकिन मैं तो हमेशा तेरे साथ था तेरी हर हरकतों को बरदाश्ट करता रहा तेरे अपनों ने तुझे घर से भगा दिया मैंने तुझे कितना मना किया कि जगड़ा मत कर लेकिन तुने मेरी एक बात नहीं सुनी। देख, मैंने तुसे मनार क्या था कि उन लोगों से उधार मत ले। लेकिन तुने मेरी बात ही कहां सुनी। हम यहां मुसीबत में हैं। इन सब बातों को छोड़ कर, करीना मेरी दोस्त है, इस तरह की डींगे मारने का, क्या मतलब होता है यह सब बताएगा तु मुझे? और तु इतना बेशर्म है कि तुझे इस बात का एसास तक नहीं है। सुन, तेरे जी में जुआ है वो तु कर, मैं तेसाथ कोई कमिटमेंट में नहीं रहूँगा, इसलिए तुझे कोई पसन नहीं करता, तुने जिंदगी में कभी किसी की फिलिंग सी परवा ही नहीं की, यहाँ तक तुने प्यार के नाम पे, बेबी के साथ भी, हसते वे खिलवार करता जा रहा है, जो की ठीक नहीं है, तु किसके प्यार के लाइक नहीं है, मुझे तो तुझे शर्म आती है, ची, मैं तुझे क्यूं समझा रहा हूँ, तेरे लिए जॉब की अपने केरियर की कोई वैलियू तक ही नहीं, माफ करना बाबू, तेरे जैसे आनाच से दोस्ती करके मैंने बहुत बड़ी गलती की तु बिल्कुल सच कह रहा है मेरे दोस्त, मुझे वाकई में इन सब की कभी कोई परवा नहीं थी, इतने साल तक तुने मुझे जेला है, तो बस और दो दिन के लिए जेलने मुझे, मुझे पर यकिन कर मैं कोई न कोई रास्ता निकालूंगा, हाँ, बस मैं कुछ भी करू, का मुझे कोई गम नहीं है, लेकिन तुने ऐसे कैसे कह दिये कि मैं आना दू, तुम दोस्तों के सिवा, इस पूरी दुनिया में मेरा और कौन है, लेकिन तुने अज बता दिया कि मेरी अवकात क्या है, सोनू सेट से डील करना या सूपर फास्ट ट्रेंड के आगे ठैरना, दोनों एक ही बात है, फिर भी मैं तुम्हें आपने बारे में बता रहा हूँ, तुम्हारे बारे में जानने के लिए मेरे पास पालतू वक नहीं है, तुम्हें पैसे चाहिए, मुझे यहां से बाहर निकालो, मैं तुम्हें सारे पैसे दे दूँगा, तुम्हें यहां से बाहर निकालना बहुत मुसीबत का काम है, बहुत रिस्क है, सब कुछ अनुफिशियली मैनेज करना पड़ेगा तो तुमसे नहीं होगा? सोनु सेट, इस शहर का बादशाओ हलो, इतनी बार बोला, समझ में नहीं आ रहा है क्या, कौन हो तुम बोलो, चिल्ला मत, रखने फोट हलो, मातुरी, बाबू और रजे को किसी ने मानने की धमकी दी है, कौन है वो, उसने नाम नहीं बताया, अब हम कैसे पता लगाएंगे, मुझे पोट टर लग रहा है, अतरे क्या होगा उनका, वो लोग घर आ गया बेबी, कौन, बाबू और रजे, पैसे उपर ही है ना, न कर रहा है, मैं कौन हूँ, पता है ना, पता है, तेरा नाम सोनु सेट है, इस शेहर का बाश्या, लेकिन इसे देली तो यहां नहीं आ सकती, हमें ही वहाँ पर जाना होगा, तो आब बागी बाते वहाँ पर करें, तुम्हें बाहर लाने के लिए कितना रिस्क उठाया मैंने पैसो के लिए, वहाँ जाने के बाद अगर पैसा ना मिले तो, तुझे पैसे चाहिए मिल जाएंगे, पहले टिकेट का इंदजम कर, ने तो पैसे भी नहीं मिनेंगे, समझ गए, दिल्ली में पैसे देगा बोल रहा है, तु यहीं रूख, उन पे नजर रख, मैं होके आता ठीक है, यहां वापस क्यों आए, तुम लोग चीप फिलो, अच्छा समझ के तुम्हें मकान किराया पे दिया था लेकिन तुम्हें अभी और जादा बात करेगा ना, तो तेरी बकवास सुनने के बज़ए, तेरी पेट में चाकु गुसर दूँगा, खोपड़ी गरम है य कि हम दोना के बीच में भी ऐसा वक्त कभी आएगा, ने तो मैं तुझे कभी मिलता है नहीं, इस दुनिया में तुम लोग की मेरे सबसे प्यारे दोस्त है, मैंने कभी खुद को तुम लोगों से अलग नहीं समझा, मैं कितना गर्व महसूस करता था कि तुम लोग मेरे दोस अरे तुम लोगों के लिए मैं अपनी जान दे सकता हूँ, और तुम लोगों कुछ हो गया होता, तो मैं कैसे परदाश कर सकता था, तुमने सोच भी कैसे लिए, कि मुझे कोई फिकर नहीं है, अरे उस दिन पार्टी में जगड़ा हुआ, सब लोगों ने मुझे परवा नहीं है, ना मैं तेरा साला हूँ, ना तेरा भाई, तुम लोग तो ये समझते हो कि मुझे मैं इंसानियत है नहीं, तो इंसान ही नहीं हूँ, एक बार कहते थे, अरे बाबू, अपनी जान दे दे, अरे मैं हस्ते हस्ते जान दे थे तरा कोई सवाल निकरता तुम से तेरा मेरा कोई खून का रिष्टा ना से, दिल का तो है, लेकिन तुने मुझे अश्पराया कर दिया यार, मेरे अपने रिष्टदारों ने मुझे दुद्कार दिया, और आज अब मेरे अपने दोस्तों ने दुद्कार दिया, तुझे फ्लाइट में चड़ाने के बाद मैं मैं बहुत रोने वाला, जो पुलीस मेरे साथ क्या करते हैं, या फिर वो गुंडे मेरे साथ क्या करते हैं, मुझे कोई परवानी या Sakson winter मैंने अपने पुरी जिंदगी में आज तक कही कोई कशम नहीं खाई लेकिन आज आज मैं अपनी माह की कसम का भी कहता हूँ मैंने ये सब तुझे बरबाद करने के लिए नहीं किया था मेरे दोस्ट तुम चानते हो ये समय तुमें क्यों बता रहा हूँ ताकि तुम्हें ये समझ में आ जाए कि मैं कैसा हूँ बच्पन में जब मेरे अपने माबाप मेरे सामने दम तोड़ रहे थे तो मैं उनके लिए कुछ नहीं कर सका, कुछ नहीं लेकिन अब मैं तुम्हारे ले कुछ भी करूँगा, कुछ भी तुझे अमेरिका भेज के दम लूँगा आजए चाहे मुझे कुछ भी हो चाहे इन सब चीजों के लिए मैं ही जिम्हेदार हूँ ना तो मैं इस शेर से हमेशे के लिए जा रहा हूँ कभी नहीं दिखूँगा बाबू उस दिन से आज तक मैं अपने आप से नजरे नहीं मिला पा रहा हूँ तुझसे बिना बात के में एक दिन भी नहीं रह सकता तुझे कैसे छोड़ दूँगा बता मुझे तेरे लिए कुछ भी करूँगा बाबू हाथ से माँ बाप सारी चीजे तेरे बाद होगी तेरे बाद होगी के पारिए अपने अधार न गाने है डिम अचनकिए थिर्धिभी मिश्ऩ के शष्व मिजा वर्य भी आ upgrades Ee चल나비मरें अमरे मंखे और भुखनें चैल जानदी थाथ डेगं साहरा थे बाबु शुनो तो बाबु प्लीज तु छुब कर नई हम इरिकर जाए गोला तु जाएगा आप यहाए तेरा विज्व मेफर गाया तु चुड़ काया जा सकते बाबु पापू.. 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 इस तो ओ जू सो तो आगया लिए. अधी.. घरन.. आधी.. तू यहां पर.. चलो.. छब बना से ले.. बूँ.. तुम लोग ठीक हो ना तू ठीक तो है ना एक बहुत बड़ी गलती हो गई उस दिन जब तुम लोग चोरी करने गए थे उसके बाद पपू यह पपू कर दोस्त की जान बचाना ही काफी नहीं होता बच्चे उसे देखकर सही सलामत घर भी लाना चाहिए था तुमको सुझे कि अंदर जाओ और जल्दी करो पाइफ थर्टी का प्लान याद रखना जस्ट टू मिनिट्स में काम निप्टाओ ज्यादा टाइम नहीं है ओके क्यारे दोस्तों की जान बचानी आए प्लीज उन्तों ने को कुछ मत करना प्लीज बाहर है क्या जल्दी से पॉलीस को प्रेस को इंफॉर्मिशन दे दो यही लोग फस जाएंगे हम पर किसी को कोई डाउट नहीं होगा ओके उन दोनों को कुछ मत करना वो दोनों मासुम है प्लीज उनको कुछ मत करना बले मुझे बाहर दाना रही मासुमों को नहीं चोड़ता मैंने उसे रोकने की बहुत कोशिश की लेकिन मैं रोक नहीं पाया सॉरी यार हमने तुझे गलत समझा था मुझे माफ कीजिए हमारे स्टाफ की गलती की वज़े से आपके दोस्त की जगे पर रहीम नाम के क्रिमिनल को अपने साथ ले गए अपने दोस्त को डिस्टार्ज करके ले जाते वक्त रहीम का भी वाट शिफ्ट हुआ था तभी मेरे स्टाफ वहां रहीम के चेक अप के लिए आए और गलती से आपके दोस्त को रहीम समझ कर अपने साथ चेक अप के लिए ले गए कितनी आस्तानी सापने कह दिया लेकिन डॉक्टर उस वज़े से हमारी जिंदगी बरबाद हो गई अरे हट इससे बात क्या करता है इसकी तुमाइब अपके गुसे को मैं समझ सकता हूँ इस गलती का पता हमें तीन दिन बात चला आप लोगों को कॉन्टैक्ट करने की कुशिश की लेकिन उस वक्त आप लोग जेल में थे जिसे डिस्चार्ज किया वो मोस्ट वॉंटेड क्रिमिलल रहीम था ये बात अगर भार जाती तो पोलिस हमें अरेस कर लेती इसलिए हमें इसलिए हमें फसादिया है ना वो क्या है अगर डॉक्टर सरकल में ये बात फैल जाती तो मेरा लाइसेंस कैंसल हो जाता अम रियरली सॉरी तब से आपकी फ्रेंट को स्पेशल वार्ड में रखा है उसका इलाज भी अच्छी तरह किया है पुली समझ रही है कि उनका मुझ्रम रहीम अभी भी इस वक्त कोमा में है एक हफ़ते में आपका दोस्त होश में आ जाएगा सॉरी सर ये सब मेरी वज़े से हुआ है तीरी को आपने मेरे दोस्त की जिन्दगी बचाई है बस इसी वज़े से मैं आपको छोड़ रहा हूँ अब बहुत हुआ अब आगी क्या करना है वो सुचो अपना फोन दे जरा या हो गया छोटे तेरे को भाई एक मुसिबत में फस गया भाई अरे क्या हूआ को तो कुछ नइ हुआ ना इसके करीना की तो अरे बात ये है जस केस के लिए हम लोग अंदर गए थे ना उस केस का असली गुनेगार कोई रहीम नामका दे है तो फिर तुम लोगों ने क्या किया था हमारी कोई गल्ती निये भाई भाई हॉस्पिडल से मिस्टिक हो गया भाई हमारी मदद करोगे ना क्या छोड़े तु काई को रिक्वेस्ट करता है ओडर दे क्या करना है ओके ठीके तुम लोग जिदर हो अधर ही रेना मैं भी फोन करता हूँ पुलिस के हाथ में आ गये तो फिर मैं कुछ नहीं कर पाऊँगा समझ गया ना मैं अभी अपना दिबाग चलाता हूँ मुझे माफ कर दो चोड़े भाई मुझे पता नहीं था कि आप ना भाई को भी जानते है मुझे से बहुत बड़ी कलती हो गई चोड़े भाई मुझे माफ कर दो आप लोग जेल से बाहर केसे आगए भाई कोई सोनु से रे भाई पैसो के लालश में हमें उसने बाहर निकाल लिया सोनु सेट क्या रहे देल्ली जाना है कहकर यहां के छुपकर बैठ गया क्या समझा तू आप देल्ली नहीं जाओंगा मॉंबई जाओंगा सोनु सेट इस शेहर का बादशाव सोनु सेट पे हाथ उठाओगे तो एक ही बुलेट सिधा अंदर जाएगा और अधाम कर इधर मार मुझे मुझे मार बोला ना नहीं भाई भाई मैं तूमें क्यू मारूंगा भाई अरे लालन भाई मुझे माप कर दो अच्छा यह बता तुई शेहर का डॉन दब से वाई मैंने कुछ नहीं कहा अगर तू डॉन है तो हम लोग कौने रे वड़ा पाऊ बेचने वाला अरे नहीं भाई मैं तुम्हारा एक लोता चमचा हूं लालन भाई इन दोनों को जेल से बाहर काई को लाय रहे तू मैं क्या करूं भाई दोनों ने जिस कमपनी में चोड़ी की उसका वोनर इनको बाहर लाने को कहा है उसका क्या काम रहे रिकावरी तो पुलिस वाले करेंगे न वो मैं नहीं जानता भाई कुछ तो है भाई उन्होंने कहा बाहर लाओगे तो 20 लाग रुपे मैं तुम्हें दूंगा मेरा एक आदम है वो तुम्हें रहीम के पास ले कर जाएगा ठीके बैठीके टेक केर चोटे ये तेरे और अजे के जेल से बाहर जाने के बाद पुलिस इंक्वारी करने के लिए जेलबे आया थी उन्हें पता चल गया कि तुम लोग भागगए हो मैं दर मैनेज़ कर लूँगा तुम लोग समल के रेना हम बहार है पुलिस वालों को पता चल गया ऐसा क्या है है अब क्या करेंगे चलो पहले यहां से निकल देंगे किंदर है वो वो फुराने बंगले में चुपा है भाई आपका हो तो मैं जाओ भाई जाओ सुनो छोड़े वह भाई खत्राब के तिरहें समाल के तुम इसे देख लो मैं जातों से नहीं बटा हूँ ठीक है ठीक है जाओ ठीकए चलो एय देख तुकान है यही कमीना रहीम है यह बुढ़ा कॉन रहे तेरा दोस्त है क्या देग अब इंट्रोड़क्शन का डाइम नहीं है पैसे ले और अमरे साच चल चल रहीम हुमैं तेरे ड्रामे बाजी के अपने पास ताम डहीम है समझाहए對不對 रहीम हुमैं अइसा क्या रहीम को मारेगा कुछ है तुछे बयार के बहुका नाम अब उसे मैने नहीं मार किराया था मैने अपने लाइफ के सारे विलंस को अक्केल भी खतम किया समझा तू वो किस खेत की मुली है तेरी माकिया हुए आज़ा आज़ा हाज़ा आज़ा आज़ा मार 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 हेँ तो आगि Kayy कहां बाग रहा है bae तुम निकल गया आई, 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 आई. मार, बार! है बस हो गया और मारेंगे तो मर जाएगा आजा चल्वे भाई रहीम को हम लोग ने बगड़ लिया शाबाश शोटे शाबाश और पैसे भी मिल गए अरे अभी टाइम बर्बाद मत करो कोड बंद हो जागा जल्ती पहुचो तुम लोग उदर सर जल से आ रहा हूं ओ दोनों जल से भाग गयें सर तो जाकर नहीं टूप मरी है सर मेरी क्या गलती है सर आप बताइए आप मेरी सिंसेटी जानते हैं मैं ट्रेनिंग में गोल्ड मेडलिस्ट था लास्ट यार मुझे परम चकरवी मिला सर अने आपको केस देना ही मेरी गलती है सर मैं आपसे बाद में बात करता हूं सिविक सेंस नहीं है एम्बूलेंस को बीच रास्ते में रोग दिया है अगे निगलो चला जलो चला सर मैं उन्हें किसी भी हालत में नहीं चोड़ा है चुरूंगा सर उन्हें पकरकर ही क्रिष्ण मोहन आपके सामने आएगा सर यह सर इनको तो नहीं छुड़ूंगा ललन भै इसका क्या करें सुन्रे पोन कर ते रहे उस अनर को जरूरी है क्या है हलो लड़के कैश के साथ रेडी है शेहर के चौराहें के पास सच के रहे ना दो सोनो सैट इस शेहर का बादशाह यह कार हमारे अमडी की है सब्सक्राइब सब्सक्राइब पैसे मांगतों तूने त्ये नहीं हाँ और एंडी बंता है केस में हम लोग फास गये पैसे पुलिस रिकावर करेंगी तो तू बीच में कुन्हीं करा ते री तो सारे सबूतों को मद्दे नजर रखते हुए कोट ये मान चुकी है कि में सेक्यूरिटीज में हुई चोरी का असली मुजरिम रहीम ही है एटियम में जाली नोट रखकर सरकार और जनता को दोका देने के जुर्म में में सेक्यूरिटी कंपनी को सीज करने का हुक्म जाली करते हुए उस कंपनी के चेमिन को गिरिफ्तार करने का आदेश दिया जाता है चोरी करने की कोशिश में पकड़े गए विजय बाबू, अजय और करंग को अदालत छे महीने के ही सजा सुनाती है अजय इंफर्मेशन मिलिये सर, वो लोग कोट में ही है किसी भी हाल में सर एए, यवर अंडराइस्ट वो किसलिये है जेल तोड कर भागने के लिए चलो, हम लोग वही जा रहे, तुम्हें भॉप कर देंगे ये ये पापू भाइ, ठीक है भाइ भाइ, भाइ ये एए, ये पक्ड़ो. शॉत लेटें चलो. क्रयन रूपर रो चलो, कम ओन फेट ख्लेर, कम आन चलाप कलाप, कम आन फास्सेयार कम आन रेड़ी, कैम रेडी स हटाथ, आई राइड़ी केन वी टेक वाइबाफॉट कर देंगे तो यहां पर कैसे आगे अरे नमूना कौन है यह यह जो मिस्ट दिये करता था मुझे बहुत मिस्स किया करता था मा आग यहा हूं आजाहाओण तुझे आज तक कितने मिश कॉल दिया लेकिन तुम ने मुझे एक बार भी फोन नहीं किया का मर गया तरो किया इस बार मुझे माफ कर देना मोटूडाम अगली बार जरूर फोन करूंगा ए तू जरा इढ़ा इसे सांबाल करकना यह चोरी तो तुम चलो ना, रूम पे चलते सम बता दूँगा